मॉर्निंग, मैं राहुल कुमार चौधरी आज आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं Bihar S S C के पचास ज्योग्राफी के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो कि आपके एग्ज़ाम में काफ़ी इम्पॉर्टेंट है और आने वाला है। तो आप कृपया इस क्लास को अच्छी तरह से समझ लें, देख लें। तो चलिए मैं अभी शुरू करता हूं। सबसे पहले ज्योग्राफी का जो सबसे पहला क्वेश्चन है Bihar S S C का, तो यहाँ पे हम देख लेते हैं, इम्पॉर्टेंट है। सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पे जो है, भूगोल का जन्मदाता किसे कहते हैं? भूगोल का जन्मदाता किसे कहते हैं? तो आप यहाँ पे देख सकते हैं भूगोल के जन्मदाता हिकेटियस। इसका सही उत्तर है हिकेटियस को भूगोल का जन्मदाता कहते हैं। हिकेटियस को भूगोल का जन्मदाता कहते हैं। चलिए आगे का क्वेश्चन है, आगे देखने वाले हैं हम। दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पर, किसे भौतिकी भौतिक भूगोल का जन्मदाता कहा जाता है? पॉलीडोनियम को। पॉलीडोनियम को भौतिक भूगोल का जन्मदाता कहा जाता है। तो आप इसे बिल्कुल देखते रहें और जो पहली बार है हमारे चैनल पे, इसे आप लाइक करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। विश्व मानचित्र का निर्माण किसने करवाया था? सबसे पहली बार विश्व के मानचित्र का निर्माण किसने करवाया था? तो यहाँ पे देखिए, इसका नाम है अनेकजी मेंडर। अनेकजी मेंडर ने विश्व मानचित्र का सबसे पहली बार निर्माण कराया था। आगे है क्वेश्चन, भारत में बहने वाली कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है? कर्क रेखा आप देखते हैं, कर्क रेखा क्या होता है, भारत से जाती है, यहाँ पे कर्क रेखा ये होता है, ये जो होता है उसका भूमध्य रेखा होता है और ये जो होता है मकर रेखा होता है। तो ये कर्क रेखा होता है और ये मकर रेखा होता है और ये जो होता है भूमध्य रेखा होता है। तो यहाँ पे कर्क रेखा जो है भारत से जब गुजरती है तो वहाँ पे एक नदी है जो उसे दो बार काटती है, उस नदी का नाम बताना है। तो उस नदी का नाम है माही नदी। ठीक है, माही नदी क्या करती है, उस कर्क रेखा को दो बार काटती है। ठीक है, आगे हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, गल्फ स्ट्रीम किसके कारण उत्पन्न होती है? गल्फ स्ट्रीम किसके कारण उत्पन्न होती है? गल्फ स्ट्रीम कहाँ बहती है? तो ये बहती है अटलांटिक महासागर में बहती है। और तो ये गल्फ स्ट्रीम जो है, जो टेम्परेचर डिफरेंस होता है ना, ठीक है, टेम्परेचर डिफरेंस के कारण होता है, यानी कि तापमान के अंतर के कारण होता है और जल स्तर में विभिन्नता के कारण भी ये उत्पन्न होती है। तो चलिए मैं आगे का क्वेश्चन यहाँ पे करता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा संघ शासित प्रदेश कौन सा है? संघ शासित प्रदेश होता है union territories, union territory territory union territory जो होता है क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा यूनियन टेरिटरी जो होता है वो है कौन? लक्षद्वीप। लक्षद्वीप जो है आप देख इंडिया का मैप देख रहे होंगे तो इस जो है यहाँ पे अरब सागर में, अरब सागर में जो पड़ता है, अरब सागर में लक्षद्वीप है। और ये यहाँ पे जो है ये इसका लक्षद्वीप का जो यूनियन टेरिटरीज है वो छोटा छोटा यूनियन टेरिटरीज है। आप समझ गए होंगे। चलिए आगे का क्वेश्चन देखते हैं। कौन सी चोटी अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी है? अंडमान द्वीप अंडमान जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है यहाँ पे है, ये कौन है? ये बंगाल की खाड़ी में है, बंगाल की खाड़ी में, बंगाल की खाड़ी में। और इस खाड़ी में जो है इसका सबसे ऊंची चोटी यानी सबसे ऊंची जो होगा चोटी अंडमान निकोबार का वो कौन सा है? उसका नाम है सैडल पीक। इसका सही उत्तर क्या है? Saddle peak. आगे क्वेश्चन है, किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है? किस देश के साथ भारत की सबसे ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है? तो आप देखिए बांग्लादेश के साथ, बांग्लादेश के साथ चार सौ छियानवे किलोमीटर की बाउंड्री लगती है, सबसे ज़्यादा है ये। तो चलिए मैं आगे चलता हूँ, आगे की क्वेश्चन को देखता हूँ यहाँ पे। चलिए आगे का क्वेश्चन नंबर नौ है। यहाँ पे टोटल पचास क्वेश्चन है, इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसे अच्छे से देखें। तो बैरन द्वीप किस राज्य में या किस केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? बैरन, बैरन जो है वो एक ज्वालामुखी भी है, सक्रिय ज्वालामुखी है भारत का। बैरन आइल बैरन आइलैंड है और वहीं पे आपको एक ज्वालामुखी भी है जो कि हमेशा एक्टिव रहती है, वो है अंडमान द्वीप में है। अंडमान द्वीप में आप जाएंगे तो वहाँ पे जो है एक जो सक्रिय ज्वालामुखी है वो हमेशा चलते रहती है। वहाँ पे भारत सरकार का जो है जाना वहाँ मना कर दिया है क्योंकि उस जगह काफ़ी काले काले बादल छाए रहते हैं, कभी भी उसका ज़्यादा हो सकता है, तो आप वहाँ पर देखेंगे। भारत की सबसे बड़ा यूरेनियम खान जादू खोड़ा जादूगोड़ा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये है झारखंड राज्य में। यहाँ पे यूरेनियम का एक खान है भारत में, भारत के झारखंड राज्य में, तो वो जादूगोड़ा उसका नाम है, जादूगोड़ा। पूछा जा सकता है कि झारखंड में कौन सा खान है जो यूरेनियम का है, तो जादूगोड़ा। इसे क्वेश्चन बन सकता है, तो आप इसे देख लेंगे। तो चलिए आगे का क्वेश्चन देखते हैं। भारत में बहने वाली किस नदी को तिब्बत में सांगपो कहा जाता है? सांगपो। देखिए ये जो ब्रह्मपुत्रा रिवर है ये तिब्बत से निकल करके आती है और भारत में अरुणाचल प्रदेश से होकर के ये चल आ जाती है, और अरुणाचल प्रदेश से फिर ये निकल करके कहाँ चला जाता है? तो बांग्लादेश में चला जाता है। ठीक है, तो भारत में ब्रह्मपुत्र नदी का नाम है भारत। भारत में जो बोलेंगे इसको ब्रह्मपुत्र नदी बोलेंगे, और तिब्बत में जो बोला जाता है इसको, तिब्बत में इसको सांगपो बोला जाता है, तिब्बत में सांगपो बोला जाता है। ठीक है, और इसी नदी का जो नाम है आगे जाकर के बांग्लादेश में जो होता है वहाँ पे बांग्लादेश में इसको जमुना बोला जाता है। क्या बोला जाता है? जमुना। ये बांग्लादेश में बोला जाता है, तो आप इसे नोट कर लो, बांग्लादेश, बांग्लादेश में जमुना बोला जाता है। अब आगे देखते हैं, नागा अर्जुन सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? ये कृष्णा नदी पर है। आप इसे फटाफट नोट करते जाएं। कृष्णा नदी पर जो है नागा अर्जुन सागर बांध स्थित है। आगे, मौसम की दशाओं के अध्ययन को क्या कहते हैं? मेट्रियो मेट्रियोलॉजी। मेट्रियोलॉजी जो है मौसम की दशाओं के अध्ययन करने वाला एक शास्त्र होता है। आप इसे फटाफट नोट करते चलें। चलिए, मैगलन जल डमरू मध्य कहाँ स्थित है? आगे का क्वेश्चन है, मैगलन जल डमरू मध्य कहाँ स्थित है? तो ये प्रशांत महासागर एवं दक्षिण अटलांटिक महासागर के बीच में स्थित है मैगलन जल डमरू मध्य। आगे है, अरावली और विंध्य क्षेत्र के बीच का कौन सा पठार स्थित है? तो मालवा पठार है। अरावली जो है और विंध्य दोनों के बीच में जो है वो मालवा का पठार है, आप वहाँ पे देखेंगे मालवा प्लेट्यू। ठीक है, आगे हम देखते हैं किस बंदरगाह को बंटवारे का पुत्र कहा जाता है। बंटवारे का पुत्र, देखिए यहाँ पे जो है भारत के गुजरात राज्य के कच्छ जिले में स्थित है। भारत का जो एक जिला है जिला है वो कच्छ जिला जो गुजरात राज्य में पड़ता है, और उसमें जो है कांडला बंदरगाह को बंटवारे का पुत्र कहा जाता है। ठीक है, बंटवारे का पुत्र इसलिए क्योंकि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के बीच में जो है उसे बंटवारा के तौर पे मिला हुआ है, इसे बंटवारे का पुत्र कहा जाता है। आगे चलिए हम लोग कर, करते हैं इसको। आगे दिया है यहाँ पे मिट्टियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? मिट्टियों के अध्ययन को पैडोलॉजी कहा जाता है। ठीक है, मिट्टियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? पैडोलॉजी। आप देखिए सर, मिट्टी कई तरह के होते हैं। हमारे भारत में आठ तरह की मिट्टियां हैं। आठ आठ प्रकार की मिट्टियां, आठ प्रकार की मिट्टियां जो है वो भारत में है, आठ प्रकार की मिट्टी। ठीक है, तो मिट्टियों के जो विशेष प्रकार का जो अध्ययन किया जाता है उस शास्त्र को बोला जाता है पैडोलॉजी। तो पैडोलॉजी एक शास्त्र है जिसके अंतर्गत जो है मिट्टी का अध्ययन किया जाता है। डैश भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है। तो देखिए भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? तो सबसे भारत का जो बंदरगाह है सबसे बड़ा है वो मुंबई का बंदरगाह है, उसका नाम है जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह। ठीक है, मुंबई में पड़ता है ये।
आगे हम देखते हैं मालवा पठार में किस प्रकार की मिट्टी सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। तो काली मिट्टी जो है, ये काली मिट्टी नाम है, मालवा का पठार में काली मिट्टी सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। और काली मिट्टी में कपास की खेती होती है, कपास यानी कि रुई की खेती होती है। रुई समझ रहे हैं, रुई जो होता है वो सफ़ेद होता है। अंग्रेजों ने इसे सफ़ेद सोना भी कहा था, सफ़ेद सोना। तो क्योंकि अंग्रेज़ों को इसकी काफ़ी सख्त ज़रूरत थी उस समय, जो कपड़े का निर्माण जो है चल रहा था और उसको काफ़ी ज़रूरत थी। आगे हम देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संगमरमर जो है किस प्रकार की चट्टानों की श्रेणी में आता है। संगमरमर, तो संगमरमर जो है वो कायांतरित चट्टानों में आता है। संगमरमर किस चट्टानों में आता है? कायांतरित चट्टानों में। आगे चलते हैं, भारत के किस राज्य में जो है, किस राज्य में मैकाल पर्वतमाला है? तो मैकाल पर्वतमाला जो है वो छत्तीसगढ़ में पड़ता है। इसका सही उत्तर छत्तीसगढ़ है। भागीरथी नदी पर बन, बना टिहरी बांध बहुउद्देशीय परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो वो है उत्तराखंड। उत्तराखंड में है बहुउद्देशीय परियोजना जो है वो भागीरथी नदी पर बना हुआ है टिहरी बांध, टिहरी बांध वो उत्तराखंड में पड़ता है। आगे माजुली द्वीप जो विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, भारत के किस राज्य में स्थित है? तो वो है असम में। आगे हम देखते हैं किसने कहा था कि भूगोल का वह विज्ञान जिसमें पृथ्वी को स्वतंत्र रूप के किसने कहा था कि भूगोल का वह विज्ञान जिसमें पृथ्वी को स्वतंत्र ग्रह के रूप में मान्यता देते हुए उसके समस्त घटनाओं का अंत संबंधों का अध्ययन किया गया है? तो कॉल रिटर ने ऐसा कहा था। कहा था भूगोल विज्ञान है एक जिसमें पृथ्वी को स्वतंत्र ग्रह माना गया है उसमें। चलिए आगे देखते हैं, हमारे पृथ्वी के निकट सबसे चमकीला और सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? तो सूर्य है वो, सूर्य ये सॉरी शुक्र है, शुक्र यानी वेनस है। वेनस सबसे चमकीला है और सबसे गर्म है। कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो देखिए कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरती है। इसका एक फॉर्मूला है झागूराम क्षमित्रिप, झागूराम क्षमित्रिप, आप समझ गए होंगे। इसमें जो झा से होता है क्या, झारखंड होता है। झा से जो होगा वो झारखंड होगा। झा से क्या होगा, झारखंड। गु से गुजरात, रा से राजस्थान, मौ से मध्य प्रदेश, छ से छत्तीसगढ़, मी से मिजोरम, त्रि से त्रिपुरा, प से पश्चिम बंगाल। तो भारत के आठ राज्यों से होकर के ये गुजरती है। तो आप क्या करेंगे, इसको चलिए आगे का क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। कोरोमंडल तट पर किन दो भारतीय राज्यों के तटीय भूभाग को कहा जाता है कोरोमंडल तट? तो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु। ये देखिए, ये ये हमारे पास क्या है, ये ये है यहाँ पे, यहाँ पे आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तट को कोरोमंडल तट बोला जाता है, कोरोमंडल तट, ठीक है, कोरोमंडल तट। ये भारत देश है और यहाँ पे कोरोमंडल तट इसको बोला जाता है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन है, कर्नाटक राज्य में स्थित जोग प्रपात किस नदी पर स्थित है? तो जोग प्रपात जो है शरावती नदी पर स्थित है। आगे, शिवकिला दर्रा किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश में स्थित है शिवकिला दर्रा। मध्य प्रदेश के किस जिले में हीरे की खान पाई जाती है? तो पन्ना। पन्ना जो है पन्ना जो है एक जिला है मध्य प्रदेश का, और जहाँ पे कि हीरे की खान पाई जाती है। सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? तो अहमदाबाद गुजरात में। सरदार वल्लभ भाई भी गुजरात के थे, तो इसलिए वहाँ पे ही एक अहमदाबाद में जो है अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बनाया गया है, जहाँ पे कि दूसरे देशों से हवाई जहाज का आना जाना होता है। आगे देखते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? तो वो कोलकाता में स्थित है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा। आगे, सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? शुक्र यानी वेनस। वेनस जो है वो सबसे चमकीला और गर्म है ग्रह है। मंगल ग्रह को हमारे सौरमंडल का लाल ग्रह कहा जाता है, किसके कारण इस ग्रह का लाल है? तो आयरन ऑक्साइड वहाँ पे ज़्यादा है, आयरन ऑक्साइड, ठीक है, तो इस कारण उसे लाल ग्रह कहा जाता है। आगे देखते हैं, कौन सा ग्रह जो है, कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे नज़दीक स्थित है? तो सबसे नज़दीक स्थित जो ग्रह है वो है बुध। बुध जो है सबसे नज़दीक में स्थित ग्रह है सूर्य के पास, लेकिन सबसे चमकीला और सबसे गर्म ग्रह जो है वो है वेनस। आगे हम देखते हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका का न्यूयॉर्क शहर किस नदी के किनारे है? तो हडसन नदी के किनारे है। हडसन नदी वहाँ पे बहती है और संयुक्त राज्य का जो अमेरिका का न्यूयॉर्क शहर है, ठीक है, तो वो हडसन नदी के किनारे है। आगे देखते हैं, कौन सा जल डमरू मध्य अमेरिका को रूस से अलग करता है? तो बेरिंग जल डमरू मध्य, ठीक है, बेरिंग स्ट्रेट, उसको बेरिंग स्ट्रेट भी बोलते हैं, बेरिंग स्ट्रेट बोलते हैं। आगे हम देखते हैं, कौन सा जल डमरू मध्य प्रशांत महासागर को हिंद महासागर से जोड़ता है? तो मलक्का। मलक्का जो है प्रशांत महासागर को हिंद महासागर से जोड़ने वाला जल डमरू मध्य है। जल डमरू मध्य का मतलब होता है स्ट्रेट, स्ट्रेट, ठीक है। आगे देखो, कोयला बहुउद्देशीय परियोजना किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो महाराष्ट्र, कोयला।
आगे देखते हैं, यहाँ पे भारत का एकमात्र राज्य जो मूंगा रेशम का उत्पादन करता है वो है असम। यहाँ पे मूंगा रेशम का असम में बहुत ज़्यादा उत्पादन होता है। तो आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। दक्कन का पठार, हाँ यहाँ पे क्वेश्चन है, दक्कन का पठार सबसे बड़ा जल प्रवाह तंत्र कौन सा है? तो ये है गोदावरी। गोदावरी में जो है सबसे बड़ा जल प्रवाह तंत्र जो है वो गोदावरी नदी का है। आगे हम देखते हैं अमरावती जलाशय भारत के किस राज्य उद्यान में स्थित है? तो वो है कहाँ? इंदिरा गांधी वन्यजीव अभयारण्य। आगे देखते हैं किस प्रकार के ज्वार की ऊंचाई सबसे कम होती है? तो निम्न ज्वार, नाम से ही पता चलता है निम्न ज्वार। और आगे देखते हैं पृथ्वी अपनी धुरी पर किस ओर घूमती है? तो यहाँ पर देखिए आगे है क्वेश्चन, पृथ्वी अपनी धुरी पर किस ओर घूमती है? तो अपने धुरी पे ये पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, इसीलिए सूर्य जो है पूर्व में उदय होता है। भूमध्य या विषुवत रेखा के निकट किस तरह के वन पाए जाते हैं? उष्णकटिबंधीय वन पाए जाते हैं, उष्णकटिबंधीय वन। आगे हम लोग देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन है, भूमध्य या विषुवत रेखा के निकट किस तरह के वन पाए जाते हैं? उष्णकटिबंधीय वन। भारत के किस राज्य को एशिया के अंडों की टोकरी कहा जाता है? तो आंध्र प्रदेश को एशिया के अंडों की टोकरी कहा जाता है। आगे देखते हैं क्षोभ मंडल में वायुमंडल के किस परत को कहा जाता है? तो वायुमंडल के निचले परत को क्षोभ मंडल कहा जाता है। आगे है क्वेश्चन, भौगोलिक आधार पर ब्रह्मांड के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो कॉस्मोलॉजी। ब्रह्मांड का इसमें पूरी तरह से अध्ययन किया जाता है और इस शास्त्र को बोला जाता है कॉस्मोलॉजी। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल कहाँ है? एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल गोबी मरुस्थल है, एशिया में सबसे बड़ा मरुस्थल है। आगे है लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, कौन सा देश कच्चे तेल का सबसे बड़ा भंडारक है? तो वेनेजुएला। वेनेजुएला जो है वो सबसे बड़ा भंडारक है तेल का, कच्चे तेल का। एक्चुअली में उत्पादन नहीं कर पाता है वो, लेकिन सबसे ज़्यादा तेल जो है वेनेजुएला के पास ही है। तो आज का जो हमारा ये फिफ्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, फिफ्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और ये Bihar S S C को, Bihar S S C को का जो है फिफ्टी ज्योग्राफी का जो क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, आप इसे ध्यानपूर्वक देखें। और ऐसे ही वीडियो को अगर आप चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर अधिक से अधिक करें, ताकि मैं इस तरह के वीडियो को और बनाता रहूं। तो चलिए मैं इसको यहीं पे एंड करता हूं।